सब्सक्राइब करें हमारा चैनल study test today और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study test today में आपका स्वागत है। और हम लोग पढ़ रहे हैं Biology. Biology में पढ़ेंगे प्राणी विज्ञान। देखिए हमारा जो जीव विज्ञान है Chapter wise चल रहा है। जो फ्रेंड्स नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और इसको प्राणी विज्ञान को अच्छी तरह से समझेंगे और इसका test भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप test लगा सकते हैं। तो हम लोग समझेंगे प्राणी विज्ञान। तो प्राणी विज्ञान होता क्या है इसको समझेंगे और इसका पूरा Concept समझेंगे। तो प्राणी विज्ञान में जो होता है इसके अंतर्गत जंतु तथा उनके कार्यकलापों का अध्ययन किया जाता है। अच्छे से आप लोग फ्रेंड्स समझते चलिए। और जो प्राणी विज्ञान में जंतु जगत का वर्गीकरण पढ़ेंगे। देखिए संसार के समस्त जंतु जगत को दो उपजगतों में विभक्त किया गया है। जो पहला होता है एक कोशिकीय प्राणी होता है और जो दूसरा होता है बहुकोशिकीय प्राणी होता है। तो सबको अच्छे से फ्रेंड्स आप समझते चलिए। देखिए एक कोशिकीय प्राणी जो एक ही संघ प्रोटोजोआ में रखे गए हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है जो एक कोशिकीय प्राणी एक ही संघ प्रोटोजोआ में रखे गए हैं, जबकि जो बहुकोशिकीय प्राणियां होते हैं वो नौ संघों में विभाजित किया गया है। तो सबसे पहले हम संघ प्रोटोजोआ के समझेंगे। संघ प्रोटोजोआ जो होते हैं, जो इनका शरीर शरीर केवल एक कोशिकीय होता है। जो संघ प्रोटोजोआ का होता है इनका शरीर केवल एक कोशिकीय होता है और इनके जीव द्रव्य में मतलब संघ प्रोटोजोआ में एक या अनेक केंद्रक पाए जाते हैं। अच्छे से समझिए फ्रेंड्स आप लोग। और संघ प्रोटोजोआ में सभी जैविक क्रियाएं, भोजन, पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, जनन एक कोशिकीय शरीर के अंदर होता है। और जो श्वसन और उत्सर्जन कोशिका की सतह के विसरण के द्वारा होते हैं और जैसे प्रोटोजोआ, एंटामीबा होते हैं। अब समझेंगे संघ पोरीफेरा के बारे में। तो संघ पोरीफेरा क्या होता है? तो संघ पोरीफेरा में इस संघ के सभी जंतु खारे जल में पाए जाते हैं। यहाँ पे खारे रहेगा फ्रेंड्स। और शरीर पर असंख्य छिद्र पाए जाते हैं फ्रेंड्स और शरीर में एक गुहा पाई जाती है, सबसे इम्पोर्टेंट है, जिसे स्पंज कहते हैं। अच्छे से देख लीजिएगा, शरीर पर असंख्य छिद्र पाए जाते हैं, शरीर में एक गुहा पाई जाती है जिसे स्पंज कहा जाता है। जैसे इसका सभी का एग्जाम्पल अच्छे से समझ लीजिए। जो संघ पोरीफेरा का एग्जाम्पल साइकन हो गया, मायोनिया हो गया, स्पंज हो गया आदि सब संघ पोरीफेरा में आते हैं।
और आप समझेंगे संघ सिलेंटेरेटा के बारे में। तो संघ सिलेंटेरेटा होता क्या है? तो इसमें जो होता है प्राणी जलीय द्विस्तरीय होते हैं और संघ सिलेंटेरेटा में मुख के चारों ओर कुछ धागे की तरह संरचनाएं पाई जाती हैं जो भोजन आदि पकड़ने में मदद करती है। इसका जो सबसे जो इम्पार्टेंट फ्रेंड्स होता है इसका एग्जाम्पल होता है, जैसे संघ सिलेंटेरेटा में हाइड्रा हो गया, जेलीफिश हो गया, सी एनिमोन, मूंगा आदि सब संघ सिलेंटेरेटा में आते हैं। इसका तो एग्जाम्पल जरूर आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, तो अच्छे से सबको समझ लीजिए आप लोग। और आप समझेंगे संघ प्लेटीहेलमिन्थीज के बारे में अच्छी तरह से समझ लीजिए। जो संघ प्लेटीहेलमिन्थीज होता है इसमें पाचन तंत्र विकसित नहीं होता है और इसका जो इम्पोर्टेंट है उत्सर्जन फ्लेम कोशिकाओं द्वारा होता है, सबसे इम्पोर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में ये मिल जाता है देखने को। आज जो इसमें होता है कंकाल, श्वसन अंग और परिवहन अंग आदि इसमें नहीं होते हैं संघ प्लेटीहेलमिन्थीज में। और ये सबसे इम्पॉर्टेंट, ये उभयलिंगी जंतु होते हैं, इसमें जितने भी जंतु आएंगे सब उभयलिंगी आएंगे। और इसका एग्जाम एग्जाम्पल देखिए फ्रेंड्स, प्लेनेरिया हो गया, फीता कृमि आदि सब संघ प्लेटीहेलमिन्थीज में आते हैं। तो अच्छे से सबको एग्जाम्पल जरूर देख लीजिएगा। और आप समझेंगे संघ एस्केलमेंथीज के बारे में। तो इसमें आहार नाल स्पष्ट होता है और जिसमें मुख तथा गुदा दोनों होते हैं संघ एस्केलमेंथीज में, और परिवहन अंग तथा श्वसन अंग नहीं होते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट। और इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, एग्जाम्पल सबका आप याद कर लीजिएगा ज़रूर से। और इसका एग्जाम्पल जो होता है गोल कृमि होता है, जैसे एस्केरिस और थ्रेड वर्म होता है। तो आ, और भी होते हैं, तो इतना इम्पोर्टेंट है। और आप समझेंगे संघ एनिलिडा के बारे में। तो संघ एनिलिडा में क्या होता है, आहार नाल पूर्णतः विकसित होता है इसमें संघ एनिलिडा में। और संघ एनिलिडा में श्वसन प्रायः त्वचा के द्वारा, कुछ जंतुओं में क्लोम के द्वारा होता है द्वारा होता है। एक बार और अच्छे से, जो इसमें संघ एनिलिडा में होता है श्वसन जो होता है त्वचा के द्वारा, और कुछ जंतुओं में जो होता है वो क्लोम के द्वारा भी होता है। और रुधिर लाल होता है, जो रक्त होता है वो लाल होता है। और इसका जो इम्पोर्टेंट है, एक लिंगी एवं उभयलिंगी दोनों प्रकार के इसमें जंतु पाए जाते हैं, जैसे जैसे केचुआ, जोंक और नेरिस होता है एक जंतु आदि सब संघ एनिलिडा में होते हैं। और जो ज़्यादा क्वेश्चन बनने का चांस यहाँ से होता है, केचुआ में जो होता है चार जोड़ी हृदय होता है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा, अच्छे से याद भी कर लीजिएगा। जो केचुए में होता है चार जोड़ी हृदय होते हैं।
और आप समझेंगे संघ आर्थ्रोपोडा के बारे में, ये भी सबसे इम्पोर्टेंट है। तो संघ आर्थ्रोपोडा में होता क्या है, इसमें प्रायः शरीर तीन भागों में विभक्त होता है, सिर, वक्ष और उदर, ये तीन भागों में विभक्त होता है। और संघ आर्थ्रोपोडा जो होता है इसमें प्रायः एक लिंगी होते हैं, जो जंतु होते हैं एक लिंगी होते हैं, एवं निषेचन जो होता है शरीर के अंदर होता है। सबसे जो इम्पार्टेंट इम्पॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसमें जो संघ आर्थ्रोपोडा होता है इसमें एक लिंगी जंतु होते हैं। और जैसे इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे तिलचट्टा, झींगा मछली और केकड़ा, खटमल, मक्खी, मच्छर, मधुमक्खी, टिड्डी, ये सब संघ आर्थ्रोपोडा के एग्जाम्पल हैं। तो इसको अच्छे तरह से वीडियो को एक बार दो बार ज़रूर देख लीजिएगा फ्रेंड। और हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और देख लीजिए संघ आर्थ्रोपोडा में जो होता है और इसका जो इम्पोर्टेंट है, जो कीटों में छः पद छः पाद होते हैं और चार पंख होते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। और देखिए उसमें चींटी भी आती है, चींटी एक सामाजिक जंतु है जो श्रम विभाजन प्रदर्शित करती है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है एग्जाम में आपको देखने को जरूर मिल जाएगा, जो कॉकरोच के हृदय में तेरह कक्ष होते हैं, तो अच्छे से इसको समझ लीजिए, कॉकरोच के हृदय में तेरह कक्ष होते हैं। और आप समझेंगे फ्रेंड्स संघ मोलस्का के बारे में, ये भी इम्पॉर्टेंट है, जितने भी हैं सब इम्पॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आपको अच्छे से समझ लेंगे तो एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में ज़रूर मिल जाएगा। तो संघ मोलस्का में आहार नाल पूर्ण विकसित होता है। और जो संघ मोलस्का में इसमें जो होता है श्वसन गिल्स, गिल्स के द्वारा होता है, गलफड़ी के द्वारा होता है, और जो रक्त होता है वो रंगहीन होता है। इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, संघ मोलस्का का एग्जाम्पल घोघा हो गया, सीपी हो गया आदि सब संघ मोलस्का में आते हैं। तो एग्जाम्पल समझ लेंगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए। और आप समझेंगे समझेंगे फ्रेंड्स संघ इकाइनोडर्मेटा के बारे में। संघ इकाइनोडर्मेटा जो होता है इस संघ में जंतु समुद्री होते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। संघ इकाइनोडर्मेटा के जंतु जो होते हैं समुद्री होते हैं। उसका एग्जाम्पल देखिए फ्रेंड्स, जैसे सितारा मछली, समुद्री खीरा, पंख तारा, ब्रिटिल स्टार आदि सब संघ इकाइनोडर्मेटा में आते हैं।
और आप समझेंगे फ्रेंड्स संघ कार्डेटा के बारे में, ये तो एकदम इम्पॉर्टेंट है। तो संघ कार्डेटा में होता क्या है, तो इसमें जो होता है क्लोम छिद्र अवश्य पाए जाते हैं संघ कार्डेटा में। और कार्डेटा के वर्गीकरण के अनुसार जो होता है इसमें तेरह वर्ग पाए जाते हैं। ये भी सब बड़ा भी है। कार्डेटा के वर्गीकरण के अनुसार जो इसमें तेरह वर्ग पाया जाता है। तो सबको जो इम्पोर्टेंट है सबको सबको अच्छे तरह से समझेंगे। तो संघ कार्डेटा के कुछ प्रमुख भाग, तो पहला इसमें देखेंगे मत्स्य वर्ग। तो मत्स्य वर्ग को अच्छी तरह से समझ लीजिए। तो इनका जो हृदय होता है द्विवेश्मी होता है, ये तो एकदम इम्पॉर्टेंट। जो मत्स्य वर्ग में होता है उनका जो हृदय होता है वो द्विवेश्मी होता है, अच्छी तरह से समझ लीजिए। और केवल अशुद्ध रक्त ही पंप करता है। जो मत्स्य वर्ग में जो इसका रक्त जो पंप करते हैं वो अशुद्ध रक्त को ही पंप करता है। और इसमें श्वसन क्रिया के लिए जो क्लोम, जो गलफड़ा गिल्स जो होता है वो पाए जाते हैं, जैसे शार्क हो गया और स्कोलियोडन हो गया और रोहू, कतला, समुद्री घोड़ा, ये सब मत्स्य वर्ग में आते हैं फ्रेंड्स। अच्छी अच्छे तरह से इसको समझ लीजिए। और इसमें दूसरा देखेंगे संघ कार्डेटा में अभी बताए थे, तो इसमें दूसरा देखेंगे एम्फीबिया वर्ग। तो एम्फीबिया वर्ग देखेंगे तो एम्फीबिया वर्ग में सभी प्राणी उभयचर होते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। जो एम्फीबिया वर्ग में आते हैं प्राणी वो उभयचर होते हैं। श्वसन क्लोमो, त्वचा एवं फेफड़ों द्वारा होता है। तो फ्रेंड्स कंफ्यूज मत होइएगा, जो श्वसन क्लोम जो होता है वो गिल्स होता है, गलफड़ा होता है, तो इसको कंफ्यूज मत होइएगा। त्वचा से भी होता है और फेफड़ा द्वारा भी होता है। और इसमें जो इम्पॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जो हृदय होता है तीन वेशमी होता है, सबसे इम्पॉर्टेंट है ये तो अक्सर एग्जाम में देखने को आपको मिल जाएगा, इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए। जो जो एम्फीबिया वर्ग में हृदय जो होता है तीन वेशमी होते हैं, जैसे इसका एग्जाम्पल समझ लीजिए फ्रेंड्स, जैसे मेढक हो गया। और इसका नोट, जो मेढक का इम्पॉर्टेंट, जो मेढकों की टरटराहट जो होती है वास्तव में जो मैथुन के लिए पुकार होती है, इम्पॉर्टेंट है। अब देखेंगे संघ कार्डेटा का तीसरा जो वर्ग होता है, तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, सरीसृप वर्ग। तो सरीसृप में क्या होता है, इसमें जो अंडे, इसका जो इम्पोर्टेंट, जो इसके अंडे जो होते हैं कैल्शियम कार्बोनेट की कवच की बनी होती है, इम्पॉर्टेंट है। जो सरीसृप वर्ग में जो इसके जो अंडे होते हैं कैल्शियम कार्बोनेट की बनी कवच के होते हैं। और जो हृदय इसमें होता है सामान्यतः त्रिवेशमी होता है, त्रिकक्षीय जो होता है होता है। सरीसृप में जो हृदय होता है त्रिकक्षीय होता है फ्रेंड्स। लेकिन इसका एक अपवाद में भी देख लीजिए, जो मगरमच्छ का हृदय होता है वो चार कक्षीय होता है। तो समझ लीजिए जो मगरमच्छ का जो हृदय होता है वो चार कक्षीय होता है।
इसका एग्जाम्पल फ्रेंड्स अच्छी तरह से देख लीजिए। छिपकली हो गया, सरीसृप वर्ग में सब हैं फ्रेंड्स, सांप हो गया, घड़ियाल हो गया, कछुआ हो गया, सब सरीसृप वर्ग के होते हैं। तो अच्छी तरह से समझ लीजिए। और आप समझेंगे फ्रेंड संघ कार्डेटा में पक्षी वर्ग, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। पक्षी वर्ग में जो इसका हृदय होता है, जो पक्षी वर्ग में जो जो हृदय होते हैं वो चार वेशमी होते हैं। हृदय तो सबका अच्छी तरह से एक बार दो बार वीडियो को देखेंगे तो सभी जितना सभी Concept में आपको दिमाग में सेट हो जाएगा। एक बार देखेंगे तो कन्फ्यूजन थोड़ा बहुत रहेगा, तो एक बार दो बार वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। और इनका जो श्वसन होता है वो फेफड़ा द्वारा होता है। और इसका जो मूत्राशय होता है अनुपस्थित होता है, जो पक्षी वर्ग में मूत्राशय नहीं पाया जाता है। जैसे कौवा हो गया, मोर, चिड़िया, तोता। तो अच्छी इसका एग्जाम्पल इम्पोर्टेंट एग्जाम्पल है। और जो इसका एक इम्पोर्टेंट है, जो सबसे तीव्रतम जो पक्षी होती है, जो तीव्रतम पक्षी जो उड़ती है वो अवाबील होती है, तो इसको भी देख लीजिए। और उसी में देखिए कुछ महत्वपूर्ण है। और उड़ न सकने वाली जो पक्षी होती है कीवी और एमू होती है। और जो सबसे बड़ा जीवित पक्षी जो होता है वो शुतुरमुर्ग होता है। और भारत का सबसे बड़ा जो चिड़ियाघर होता है अलीपुर, जो कोलकाता में है, तो अच्छी तरह से देख लीजिए। और जो विश्व का सबसे बड़ा चिड़िया क्रूजर नेशनल पार्क है जो दक्षिण अफ्रीका में। भारत का पूछेगा तो सबसे बड़ा चिड़ियाघर अलीपुर कोलकाता, अब विश्व में पूछेगा तो चिड़िया जो क्रूजर नेशनल पार्क दक्षिण अफ्रीका में है। तो कंफ्यूज फ्रेंड्स आप लोग मत होइएगा। और अब देखेंगे फ्रेंड्स जो संघ कार्डेटा में स्तनी वर्ग, ये भी इम्पोर्टेंट है। तो देखेंगे त्वचा पर श्वेत ग्रंथियाँ एवं तेल ग्रंथियाँ पाई जाती हैं। और इसका जो इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स, जो इनका हृदय होता है चार वेशमी होता है, इम्पोर्टेंट अच्छी तरह से स्तनी वर्ग में चार हृदय जो होता है चार वेशमी होता है, तो सबका हृदय एक बार जरूर देख लीजिएगा। और इसमें जो दांत होता है, जो दंत होता है, जीवन में दो बार निकलते हैं। और फ्रेंड जो स्तनी वर्ग के होते हैं वो तीन भागों में बांटा गया है, तो तीनों को अच्छी तरह से देख लीजिए आप लोग। तो स्तनी वर्ग में देखेंगे फ्रेंड्स प्रोटोथीरिया, जो प्रोटोथीरिया क्या होता है, तो प्रोटोथीरिया अंडे देते हैं, उदाहरण एकिडना और प्लेटिपस होता है। तो इसका एग्जाम्पल देख लीजिए, जो प्रोटोथीरिया होते हैं ये प्राय अंडे देते हैं, एग्जाम्पल है एकिडना और प्लेटिपस होता है। तो अस्तनी वर्ग में दूसरा देखेंगे मेटाथीरिया। तो मेटाथीरिया क्या होता है, तो इसमें जो होता है मेटाथीरिया में अपरिपक्व बच्चों को जन्म देते हैं, जो मार्सुपियल नामक थैली में विकसित होने तक होती है। जैसे जो इसका एग्जाम्पल है कंगारू, तो कंगारू अच्छी तरह से देख लीजिए, अपरिपक्व बच्चों को जन्म देते हैं जो मार्सुपियल नामक थैली में होता है, ये भी इम्पॉर्टेंट है। और स्तनीय वर्ग में तीसरा देखेंगे यूथीरिया। तो यूथीरिया क्या होता है? तो यूथीरिया में जो होता है इसमें विकसित शिशुओं को जन्म देते हैं, जैसे मनुष्य आदि भी होते हैं जैसे। और इसका जो इम्पोर्टेंट है इसका नोट देख लीजिए, स्तनधारी वर्ग के रक्त का सबसे अधिक जो तापमान बकरी का होता है, जैसे इसका औसतन जो तापमान होता है उनतालीस डिग्री सेल्सियस होता है। तो कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग फ्रेंड्स, वीडियो को एक बार दो बार ज़रूर देख लीजिएगा। और हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।